नमस्कार दोस्तों, Majha Technical चैनल में आप लोग का स्वागत है। अगर आप एक youtuber हैं और अपने YouTube चैनल पर जाकर जो है किड्स से रिलेटेड आप वीडियो बनाते हैं, यानी कि बच्चों के लिए आप वीडियो बनाते हैं, चाहे आप वीडियो कार्टून वीडियो बनाते हैं या फिर छोटे-छोटे बच्चों के एजुकेशन के लिए आप वीडियो बनाते हैं, सीधा-सीधी मतलब आप समझिए कि किसी भी तरीके से वैसा वीडियो आप बनाते हैं जिस वीडियो को छोटे-छोटे बच्चे देखना पसंद करते हैं, तो अगर आप उस कैटेगरी के क्रिएटर्स हैं तो वीडियो अपलोड करने से पहले ये बात आपको जानना बड़ा ही ज़रूरी हो जाता है। हालांकि इस अपडेट को 2020 में ही YouTube लेकर आया हुआ था, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे क्रिएटर्स हैं जो आज भी YouTube के लिए वीडियो बनाते हैं, अपने चैनल पे जाके अपलोड करते हैं, लेकिन इस गलती को बार-बार कर रहे हैं और इस गलती को कारण जो है YouTube की तरफ से कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक डाल दिया जाता है। और जैसे ही तीन कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक आपके चैनल पे आएगा, आपके चैनल को YouTube टर्मिनेट कर देता है। आखिर वो गाइडलाइंस क्या है वो आप सबसे पहले समझ लीजिए। 2020 में YouTube एक coppa updet लेकर आया। चिल्ड्रंस के लिए प्राइवेसी पॉलिसी था और उसके लिए YouTube ये डिमांड किया कि अगर आप वीडियो बच्चों के लिए बनाते हैं, वैसा कैटेगरी पे आप वीडियो तैयार करते हैं जिस वीडियो को छोटे-छोटे बच्चे, यानी कि उस बच्चे में उम्र का आंकड़ा अगर आप ले लें तो भारत में 13 साल से कम उम्र के बच्चे हैं, अगर उसके लिए आप वीडियो बनाते थे तो आपको जब वीडियो आप अपलोड करते हैं, देखिए एक हम ऑप्शन आपको दिखा रहे हैं, जब YouTube plateform पे आप वीडियो को अपलोड करते हैं तो एक ऑप्शन इस तरीके से कोपा स्पष्ट लिखा हुआ रहता है जिसपे दो ऑप्शन आपको मिलता है। स्पष्ट YouTube आपसे पूछता है कि क्या दिस वीडियो इज किड्स या फिर this video is not for kids. दो ऑप्शन है, आपको वहां पे सेलेक्ट करना होता है कि यह वीडियो जो है बच्चों के लिए नहीं है। हमेशा ध्यान रखिए क्रिएटर्स वहां पे गलती क्या करते हैं, क्रिएटर्स इस बात को पहले से जानते थे और YouTube इसलिए अपडेट लेकर आया था। इस अपडेट को आप समझ जाएंगे तो गलती आप यहाँ पर नहीं करने वाले हैं। अपडेट ये था कि काफ़ी सारे ऐसे विज्ञापन एजेंसी थे जिन्होंने गूगल एडसेंस को साफ-साफ कहकर यह मना कर दिया कि जितने भी कार्टून वाले वीडियो है या फिर छोटे-छोटे बच्चे वाले वीडियो है वो सारे चैनल पे जो है वो विज्ञापन एजेंसी अपना विज्ञापन देने से वहाँ पे मना कर दिए। अब साफ मतलब है यहाँ पे कि आप सोचिए कोई भी अगर मोबाइल वाले अपने मोबाइल का विज्ञापन करने के लिए देते हैं या फिर कोई भी कार वाले अपने कार का विज्ञापन करने के लिए देते हैं तो आखिर वो बच्चों के चैनल पे अपना विज्ञापन क्यों दिखाएंगे? उस बच-, वो बच्चा अगर उस विज्ञापन को देखता भी है तो उसे क्या बेनिफिट उस विज्ञापन एजेंसी को मिलने वाला है। इसलिए लगभग 70% से ऊपर जो विज्ञापन एजेंसी है जिन्होंने साफ-साफ एडसेंस को ये कह दिया कि हम वैसे कैटेगरी पे वीडियो अपना नहीं चलवाना चाहते हैं जो किड्स से रिलेटेड जो है वीडियो बनाते हैं। अब इसी को लेकर YouTube एक अपडेट coppa updet लेकर आया। अब आज भी वो अपडेट जो है YouTube पे अवेलेबल है और अब YouTube आपसे ये डिमांड करता है कि अगर आपका वीडियो बच्चों के लिए है तो आप टिक वहां पे मार्क कीजिए। ऐसा नहीं कि वीडियो आपके विज्ञापन पे नहीं चलेगा, लेकिन वही विज्ञापन आपके वीडियो पे दिखाया जाएगा जो किड्स से रिलेटेड होगा या फिर जो विज्ञापन एजेंसी गूगल एडसेंस को ये कहता है कि ठीक है, आप उस कैटेगरी पे हमारा विज्ञापन आप चला सकते हैं। लेकिन इसमें काफ़ी सारे जो बच्चों वाले क्रिएटर्स वाले वहाँ पे youtuber है, वो गलती ये करते हैं या फिर गलती नहीं कह के चालाकी कहिए कि वो यूट्यूब को वहाँ पे धोखा देना चाहते हैं और बनाते हैं बच्चों के लिए वीडियो, लेकिन वहाँ पे टिक मार्क कर देते हैं कि it is not for kids, यानी कि यह वीडियो जो है बच्चों के लिए नहीं है। वो ये सोचते हैं कि चलिए कम से कम हमारे वीडियो पे अच्छा खासा विज्ञापन चल जाएगा और उसे हम अर्निंग कर लेंगे। हमेशा ध्यान रखिए, ये जो आप चालाकी कर रहे हैं तब तक आप सेफ है जब तक YouTube के नज़र में आप नहीं आते हैं। जिस दिन आपका वीडियो जो है YouTube के राडार पे आ जाएगा, ठीक उसी दिन आपके चैनल पे जो है पहला कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक डाला जाएगा। और जैसे आप पहले बार पकड़े जाते हैं, यूट्यूब आपके हर वीडियो को वहाँ पे खंगालना शुरू कर देगा। और जैसे ही देखेगा आप हर वीडियो पे जो है वही काम किए हुए हैं, तो तीन कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक डालने में यूट्यूब को एक दिन भी नहीं लगेगा। एक दिन में तीन स्ट्राइक देगा और तुरंत आपके चैनल को YouTube plateform से टर्मिनेट कर देगा। तो अगर आप किड्स से रिलेटेड वीडियो बनाते हैं तो स्पष्ट uploading plateform पे जाइए और वहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है कि it is made for kids, यानी कि ये वीडियो जो है वो बच्चों के लिए बनाया गया है, उस ऑप्शन को जरूर आप वहाँ पे सेलेक्ट कीजिए, तभी आप सेफ है। अदरवाइज तब तक आप बच के निकल रहे हैं जब तक यूट्यूब का नज़र आप पे नहीं पड़ रहा है। जिस दिन यूट्यूब का नज़र आप पर पड़ेगा तुरंत उसी दिन आपके चैनल पे जो है कम्युनिटी गाइडलाइंस स्ट्राइक डाल दिया जाएगा।